Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम फोर लैख कैलेंडर स्प्रेड देखने वाले हैं कि फोर लैख कैलेंडर स्प्रेड को कैसे बनाएं और कैसे यूज़ करें। जैसे कि आपको पता होगा कि कल के वीडियो में मैंने ट्रिपल कैलेंडर स्प्रेड बताया था, जिसमें मैंने थ्री लैख का यूज़ किया था कैलेंडर स्प्रेड में। आज उसी एग्जाम्पल पे हम फोर लैख कैलेंडर स्प्रेड बनाएंगे और उसी एग्जाम्पल पे हम उसको बैक टेस्ट करेंगे ऑप्स्ट्रा के सिमुलेटर के थ्रू। सो स्टार्ट करते हैं फोर लैख कैलेंडर स्प्रेड। सबसे पहले हम इसको व्हाइट बोर्ड पे समझ लेते हैं कि हम कैसे हम फोर लैख कैलेंडर स्प्रेड बनाने वाले हैं। सो, यहाँ पे मैंने फोर लैख कैलेंडर स्प्रेड लिखा है। इसमें हम अभी वाले एग्जाम्पल में जो फर्स्ट एक्सपायरी है, यहाँ पे मैं जैसे जो पहले पहले एक्सपायरी आने वाली है उसको फर्स्ट बोल रहा हूँ, और उसके बाद जो सेकंड उसकी एक्सपायरी आएगी, और फिर थर्ड एक्सपायरी, और फिर फोर्थ एक्सपायरी। अब यहाँ पे आप इसको ऐसा समझ सकते हैं कि जो फर्स्ट एक्सपायरी आने वाली है वो सेवन्थ जैन की है, उसका फोर्टीन्थ जैन, उसका ट्वेंटी फर्स्ट जैन, वो ट्वेंटी एट्थ जैन। यहाँ पे कल वाले एग्जाम्पल पे मैं इसको सिमुलेट करूँगा क्योंकि जिससे क्लियर हो जाए कि थर्ड लेग और फोर्थ लेग में क्या डिफरेंस है और क्या इनकी प्रॉफिटेबिलिटी में अलग है और इनके पे ऑफ डायग्राफ कैसे अलग अलग हो सकते हैं। सो, यहाँ पे ये चार एक्सपायरीज मैंने ले ली है। इन चार एक्सपायरीज पे मैं इस एग्जाम्पल को फोर लेग कैलेंडर स्प्रेड को बैक टेस्ट करूँगा, जिसमें इसका एक लॉट बाय, इसको सेल, इसको सेल और इसको बाय। अब यहाँ पे मैंने एक को दो को बाय कर रखा है और दो को सेल कर रखा है। जो इसका डेल्टा होगा कल की तरह वो डेल्टा न्यूट्रल होगा, गामा भी न्यूट्रल होगा क्योंकि gamma rate of change of delta होता है। वेगा पॉजिटिव होगा क्योंकि लास्ट का हमने बाय किया है, क्योंकि लास्ट वाली एक्सपायरी का सबसे ज़्यादा वेगा होता है तो वेगा पॉजिटिव बोल सकते हैं और स्लाइटली पॉजिटिव बोल सकते हैं। और थीटा हम देखेंगे, थीटा इसमें कभी-कभी नेगेटिव शो होता है और कभी-कभी पॉजिटिव शो होता है, तो उसके एग्जाम्पल के हिसाब से हम देखेंगे। अभी जो हम एग्जाम्पल ले रहे हैं वो कल वाले एग्जाम्पल है। जो कल एग्जाम्पल में मैंने जनवरी की एक्सपायरी ली थी, जिसमें मैंने सेवन्थ जनवरी का एक लॉट बाय किया था, फोर्टीन जनवरी के दो लॉट शॉर्ट किए थे और ट्वेंटी एट जनवरी का एक लॉट बाय किया था। लेकिन अभी मैं क्या करूँगा, सेवन्थ का बाय, फोर्टीन का सेल, ट्वेंटी वन का सेल और ट्वेंटी एट का बाय। सो एक बार सिमुलेटर पे चलते हैं हम। यहाँ पे ऑप्स्ट्रा पे सिमुलेटर में जाके इसको मैं सेट कर देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैंने जनवरी ले लिया है, फर्स्ट ऑफ जनवरी, और जो हम इसका पे ऑफ डेट लेने वाले हैं वो भी ट्वेंटी एट्थ जनवरी लेने वाले हैं। एक बार इसकी अगर हम एंट्री और एग्जिट की बात करें कि एंट्री कब लेनी है और एग्जिट कब लेनी है, तो एंट्री लेनी है हमको सेवन डेज या सिक्स डेज या five days before फर्स्ट वाली एक्सपायरी, जो फर्स्ट एक्सपायरी थी यहाँ पे जैसे सेवन थे तो सेवन से सात, पाँच या चार दिन जितने भी बैक टेस्ट के हिसाब से हमको इतने दिन पहले एंट्री लेनी है। और एग्जिट कब लेनी है, एग्जिट डिपेंड करता है कि आपका टारगेट कितना है, या फिर आप वन परसेंट टारगेट रख रहे हो। जैसे इसमें मार्जिन जो रिक्वायरमेंट होता है, मार्जिन रिक्वायरमेंट की अगर हम बात करें तो वो सिक्सटी या सेवेंटी के के अप्रॉक्स होता है। तो आपका टारगेट हो सकता है वन के या वन पॉइंट फाइव के। सो वो डिपेंड करता है, टारगेट वाले जितनी भी चीज़ें हैं एग्जिट का वो डिपेंड करती है। और एस एल भी आप इसके हिसाब से कीप रख सकते हैं कि एस एल मेरा होगा फाइव हंड्रेड का या जितना भी, ये सब चीज़ें जो भी है वो डिपेंड करती है। फाइव हंड्रेड रुपीज़ है यहाँ पे। सो यहाँ पे मैंने एंट्री और एग्जिट्स बता दिया है कि एंट्री और एग्जिट्स कैसे लेने हैं। उसके बाद यहाँ पे हम एक बार सिमुलेट कर रहे थे तो उसको सिमुलेट को कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे मैंने फर्स्ट से लेकर ट्वेंटी एट तक की पे ऑफ डेट ले ली है, सेवन का एक लॉट शॉर्ट, और इसमें स्ट्राइक सिलेक्शन भी एटीएम स्ट्राइक प्राइस लेनी है क्योंकि उसमें लिक्विडिटी ज़्यादा होती है at the money strike price. तो इसका एक लॉट बाय, ये फर्स्ट वाला बाय कर लिया सबसे पहले। उसके बाद फोर्टीन का एक लॉट सेल, फोर्टीन ऑफ जनवरी का एक लॉट सेल, यहाँ पे हमने फोर्टीन का एक लॉट सेल कर दिया। इसका डायग्राम जो है, जो पे ऑफ डायग्राम है, वो दो लेग में जैसा बन रहा है वैसा ही चार लेग में बनेगा, एक बार देख लेना। ये जो डायग्राम है ये ऐसा कैसा ही सिमिलर डायग्राम, थोड़ा सा कर्व ज़्यादा होगा उसमें, फोर लेग्स जब हम लगाएंगे तो वैसा ही बनेगा, लेकिन हम लगा देते एक बार। ट्वेंटी वन का भी सेल, देखो यहाँ पे आप देख रहे सकते हैं कि लिक्विडिटी बहुत कम ऑप्शंस में अवेलेबल है, बट जो हमने फोर्टीन थाउजेंड का लिया है उसमें अवेलेबल है। और यहाँ पे ट्वेंटी एट्थ जैन का जो मंथली एक्सपायरी है उसका एक लॉट बाय फोर्टीन थाउजेंड की स्ट्राइक प्राइस का, इसमें भी तो अच्छी लिक्विडिटी है, सो इसको मैंने बाय कर लिया। अब इसका पे ऑफ डायग्राम एक बार मैं बता देता हूँ। मैंने बताया था कि इस टाइप का बनेगा, दो लेग में भी ऐसा ही बनता है अगर हम दो लेग में पहला वाला बाय करके और दूसरा वाला सेल कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे हमने पहला और आखिरी वाला बाय किया है और दूसरा और तीसरा वाला सेल किया है। इसमें ऐसा भी हो सकता है एक बाय एक सेल, एक बाय एक सेल, वो वाला एग्जांपल मैं बाद में डिस्कस करके बताऊंगा, बट अभी का ये पीएनएल जो पे ऑफ ग्राफ है ये इसके सामने है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इसकी छोटी सी रेंज है जहाँ पे लॉस होगा on the day of expiry. ये इसका पीएनएल ग्राफ है और इसके ग्रीक्स एक बार देख लेंगे तो डेल्टा ऑलमोस्ट न्यूट्रल, गामा भी न्यूट्रल, वेगा नेगेटिव और थीटा, वेगा और थीटा में यहाँ पे गेम है सारा। वेगा अभी थोड़े टाइम में आपको मैं जैसे मूव करूंगा, क्योंकि मैंने चेक किया ये वेगा पॉजिटिव हो जाएगा और थीटा जो है वो भी थोड़ा थोड़ा पॉजिटिव होता रहेगा या नेगेटिव रहेगा ये, लेकिन ये स्लाइटली है बहुत, क्योंकि एक को सेल किया तो थीटा नेगेटिव, एक को बाय किया तो थीटा नेगेटिव, फिर दो को सेल किया तो थीटा पॉजिटिव और एक को वापस से बाय किया तो थीटा नेगेटिव। तो उसका जो कंबाइंड पोजिशनल ग्रीक थीटा है वो वन ज़ीरो सिक्स है। अब हम मूव करते हैं हाफ हाफ आवर्स।
ये मैं एक तारीख की नौ बज के बीस मिनट पे हूँ, ये थर्टी मिनट्स में मूव कर रहा हूँ। अच्छी स्ट्रैटेजी इसमें हमको एग्जिट कब लेना है, सेवन्थ जैन को। जैसी पहली जो पे ऑफ आ रहा है हमारे यहाँ सेवन्थ जैन तक ही आएगा, तो आप यहाँ देख सकते हैं हमको एग्जिट लेना है सेवन्थ ऑफ जैन को, जो पहली एक्सपायरी है उस पर। यहाँ पे सिक्स हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीज़ का प्रॉफिट चल रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे जो थर्ड वाली एक्सपायरी है उसमें अच्छा खासा थीटा डीके हो चुका है टेन पॉइंट्स का। तो एक बार मैं चार्ट भी खोल लेता हूँ इसमें, और हम चार्ट के साथ साथ चेक करेंगे कि कैसे वर्क करता अगर हम इसको ऐसे ऐसे मूव करते तो। एक बार मैं चार्ट खोल लेता हूँ। यहाँ पे मैं ये आ चुका हूँ फर्स्ट ऑफ जैन को। चार्ट्स पे मैंने निफ्टी फिफ्टी का चार्ट खोल लिया और मैं फर्स्ट ऑफ जैन को आ चुका हूँ। और आप देख सकते हैं कि फर्स्ट ऑफ जैन जो है उसमें कुल थर्टी पॉइंट्स या फोर्टी पॉइंट्स का मूवमेंट आया पूरे दिन में। ये पूरा साइडवेज था, मार्केट पूरा साइडवेज था यहाँ से लेकर जो ये फर्स्ट ऑफ जैन था। उसके बाद गैप अप ओपनिंग हुई है, उसमें भी हम चेक करेंगे कि कैसे वर्क करती है। अभी हम फर्स्ट ऑफ जैन पे ही है, तो जो ये पूरा दिन होने वाला है ये पूरा साइडवेज होने वाला है। तो देख लेते हैं साइडवेज में क्या प्रॉफिट हो रहा है। ये इलेवन हंड्रेड का प्रॉफिट चल रहा है यहाँ पे। आप प्रॉफिट प्रॉफिट दिखा रहा हूँ मैं जल्दी जल्दी। Nine hundred, six hundred, six hundred fifty, nine hundred eighteen, eleven hundred forty, sixteen hundred, fourteen hundred, और ये पहले दिन के एंड पे आ चुके हैं। अगर इसके अकॉर्डिंग देखें तो हम यहाँ पे आ चुके हैं। ये फाइव फाइव मिनट्स का चार्ट है निफ्टी फिफ्टी का, और मैंने यहाँ पे बताया कि यहाँ पे कोई मूवमेंट नहीं आया है। यहाँ पे निफ्टी फोर्टीन थाउजेंड पे था स्टार्टिंग में, फोर्टीन थाउजेंड टेन के अप्रॉक्स, और max to max Nifty move किया फोर्टीन थाउजेंड फोर्टी एट, मतलब फोर्टी पॉइंट्स के अंदर की रेंज है। दैट मीन्स ये पॉइंट पच्चीस होगा, पॉइंट ट्वेंटी फाइव या पॉइंट थर्टी परसेंट के अप्रॉक्स एक दिन में मूवमेंट आया। इसको साइडवेज बोलते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं नेक्स्ट डे जो गैप अप ओपनिंग होने वाली है, गैप अप कितने परसेंट की gap up opening, almost point half percent से ज़्यादा की गैप अप ओपनिंग होने वाली है। तो हम यहाँ पे सिमुलेटर में देखते हैं कि हमारे प्रॉफिट पे क्या इफेक्ट आएगा। यहाँ पे मैं एक तारीख की एंड में हूँ और अब मैं मूव करूँगा नेक्स्ट दो तारीख को। ये मूव किया, चार तारीख को गैप अप ओपनिंग हुई है और अब यहाँ पे देख सकते हैं ट्वेंटी वन हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट हो चुका है। क्योंकि फोर्टीन थाउजेंड के कॉल का जो वेगा होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, तो इसमें अच्छा मोमेंट आया है। और इसका जो डेल्टा होता है ये भी स्ट्रांग होता है, इसका वेगा स्ट्रांग होता है। तो यहाँ पे हमको डेल्टा और वेगा की वजह से प्रॉफिट हुआ है नाइनटीन हंड्रेड और फिफ्टीन हंड्रेड का। ये इसका फ़ायदा है फोर लेग्स बनाने का कि इसमें हमको अलग अलग रिस्क के बिहेवियर मिलेंगे। क्योंकि ये देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका डेल्टा इतना है और इसका डेल्टा और इसका वेगा ज़्यादा है। ये जो मैंने बताया इसका डेल्टा स्ट्रॉन्ग है, इसका वेगा स्ट्रॉन्ग है, तो इस चक्कर में हमारी गैप अप ओपनिंग जैसे हुई, ये गैप अप ओपनिंग हुई तो हमको प्रॉफिट हुआ। यहाँ पे आप पी एन एल में भी देख सकते हैं हम इस साइड में आने लग गए हैं, राइट साइड में आने वाले आने लग गए। यहाँ पे बहुत छोटी सी रेंज थी, एक हफ्ते का टारगेट था, और ये जो हमको लॉस होगा ये भी हमको on the day of expiry ही होगा।
तो हमको तो एक्सपायरी से पहले एग्जिट करना था, यहाँ पे यहाँ पे भी एग्जिट करने की एक सिचुएशन बन सकती है। ये मैं हाई आईवी आईवी राइज वाला एनवायरनमेंट ले रहा हूँ। इसके बाद जो मैं एनवायरनमेंट लूँगा वो आईवी गिरने वाला एनवायरनमेंट रहेगा। सो हम मूव करते हैं thirty thirty minutes, two thousand, thirteen hundred, one thousand, eighteen hundred, fourteen hundred, twenty four hundred, eleven hundred, twenty four hundred, twenty seven hundred. ये पाँच तारीख की सुबह को आ चुके हैं हम। यहाँ पे आपको चार्ट में देख लेते हैं पाँच तारीख को क्या हुआ था कि चार तारीख को आप मूव देख सकते हैं, एकदम से स्लाइटली मार्केट नीचे गया, फिर एकदम बहुत ऊपर आ गया। यहाँ पे मैं एक बार परसेंटेज वाइज बता दूँ तो एक परसेंट गिरा, उसके बाद वन पॉइंट ट्वेंटी परसेंट ऊपर गया। तो ये स्ट्रैटेजी इस इस, इस मोमेंट पे बैक टेस्ट हो रही है। अब पाँच तारीख को थोड़ा सा गैप डाउन खोला और उसके बाद कितना ऊपर गया है, 1.25% का मूव आया है पाँच तारीख को। तो ये मूवमेंट के हिसाब से अच्छी बैक टेस्टिंग का एग्जांपल है। 1400, 1100, ये पी पे ऑफ भी आप देख सकते हैं। ये जो ब्लू लाइन दिख रही है ये ऊपर आती जा रही है धीरे धीरे। हमको तो एग्जिट सात तारीख से पहले लेना है। 2100, 2800, 1900, इसी रेंज में प्रॉफिट मूव करेगा, थ्री टू फोर परसेंट की रेंज में। ये पाँच तारीख भी ख़त्म और हम आ चुके हैं अब छः तारीख को, एटीन हंड्रेड का प्रॉफिट चल रहा है। छः तारीख को क्या हुआ है चार्ट्स में देख लेते एक बार। मार्केट में फॉल आया था इस टाइम पे। छः तारीख को मार्केट पहले साइडवेज रहा, उसके बाद फॉल आया कितने परसेंट का, ऑलमोस्ट वन परसेंट का। तो अच्छा एग्जांपल है ये भी, इसको भी चेक कर लेते क्या होता। ये सिमुलेटर पुराना डेटा को यूज़ करके एनालिसिस बताता है, सिमुलेट करता है पुराने डेटा को देख के। ये ट्वेंटी फाइव हंड्रेड अब फॉल आने वाला है, इसके बाद आएगा एक बजे। ये देखो ट्वेंटी थ्री हंड्रेड से डायरेक्ट फोर्टीन हंड्रेड पे आ गए, अब नाइन हंड्रेड पे आ गए, फॉल आ गया ना एकदम से। ये थ्री हंड्रेड एटी टू पे आ गए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ही मार्केट में फॉल आया उसके बाद प्रॉफिट हमारा कम हो गया, ऑलमोस्ट टू थाउजेंड रुपीज़ का। वापस से अब यहाँ पे रिकवरी हो रही है, देख सकते हैं ये जैसे रिकवर हुआ, ये वाली रिकवरी छोटी सी पॉइंट सिक्सटी परसेंट की, तो यहाँ पे मार्केट में हमको वापस से प्रॉफिट हो गया, ये थ्री थाउजेंड का वापस हो गया सात तारीख की सुबह। सात तारीख की सुबह मतलब गैप अप ओपनिंग हुई। जैसे ही गैप अप ओपनिंग हुई, क्योंकि हमारी स्ट्रैटेजी जो है ये मूवमेंट में अच्छा प्रॉफिट देगी, तो उस हिसाब से हमको यहाँ पे थ्री थाउजेंड का प्रॉफिट हो चुका है। ये टू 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 थाउजेंड सात तारीख को तीन बजे से पहले पहले कभी भी एग्जिट ले सकते हैं। वैसे तो पहले भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ थी एग्जिट करने की। ये जो फोर लेग वाली स्ट्रैटेजी इसमें थोड़ा मोमेंट हमारा साथ दे तो बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी बन सकती है इसकी, क्योंकि यहाँ ये वाली रेंज जो होती है ये बहुत छोटी होती है। अगर हम पी एन एल के अकॉर्डिंग देखें ये वाली रेंज, एक सेकंड यहाँ पे एरर आ गया, चलो उसको मूव कर लेते हैं। ये देखो 7 तारीख के एंड तक आते आते हमको लॉस दिखने लग गया। अब जाके लॉस दिखा क्योंकि ये वापस से इसके कॉर्नर पे आ गई, जो उसका ब्रेक इवन्स थे उसके पास आ गई, लॉस वाले ब्रेक इवन्स के पास आ गई। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो रेंज है, रेंज ऑलमोस्ट 200 समथिंग पॉइंट की रेंज है। उसके बाद सब जगह प्रॉफिट ही प्रॉफिट है और टाइम तो बहुत सारा बचा है और हम तो सारी एक्सपायरीज तक जा नहीं रहे, तो हमको यहीं पे एग्जिट लेना होगा। तो पहले जितनी भी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ थी वहाँ पे हम एग्जिट ले सकते थे। जैसे 7 तारीख की 3 बजे के अप्रॉक्स में यहाँ पे 1000 का प्रॉफिट चल रहा है। तो ये स्ट्रैटेजी थी 4 लाख कैलेंडर स्प्रेड। अब बनने में 5 लाख, 6 लाख, 7 लाख कितने भी लाख लग सकते हैं, बट कोई भी स्ट्रैटेजी को अप्लाई करने से पहले उसके बैक टेस्टिंग बहुत ज़रूरी है। ये मैंने वापस से 1 जनवरी का एग्जांपल लिया है, मतलब जनवरी वाला केस लिया है। तो इसके जितने भी एग्जाम्पल्स बच रहे हैं, क्योंकि जो 3 लैग है और जो 4 लैग है, एक बार मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 3 लैग और 4 लैग के और भी सिनेरियो बैक टेस्टिंग जो हम करेंगे सिनेरियोज पे जा जाके, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में शो करूँगा, क्योंकि ये वाली इतनी बड़ी बड़ी वीडियो बनाने का कोई मतलब नहीं रहता। सो जो इनकी भी सिनेरियो बैक टेस्टिंग है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगा, जिसमें 3 लाख का भी और 4 लाख का साथ साथ करेंगे। एक 3 लाख को भी एक साथ यूज़ करेंगे, जैसे समझ लो मार्च का एनवायरनमेंट लेंगे, मार्च के मूव के हिसाब से, तो मार्च में हम 3 लाख लगाएंगे और उसी टाइम पे हम सिमुलेटर में दूसरा टैब खोल के 4 लाख भी लगाएंगे, जिससे पता भी चल जाएगा कि कौन सा लैग अच्छा है और किस लैग के क्या बेनिफिट्स और क्या डिसएडवांटेजेस है। सो ये वीडियो थी 4 लाख ऑप्शन स्ट्रेटजी पे, सॉरी 4 लाख कैलेंडर स्प्रेड पे। यहाँ पे हम विक्स के अकॉर्डिंग ट्राई करेंगे, ये विक्स के अकॉर्डिंग हम चलेंगे मार्च में। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे मार्च में स्टार्टिंग के 3 दिनों में कितनी विक्स गिर गई, 22% विक्स में फॉल आया। तो मार्च का एनवायरनमेंट मैं नेक्स्ट वीडियो में जो कल आने वाली है, शायद कल आ जाएगी, तो मैं मार्च का एनवायरनमेंट बताऊंगा सबसे पहले कि मार्च में ये जो 4 दिन में 22% में विक्स में फॉल आया है, इस एनवायरनमेंट में three lakh option, three lakh calendar spread और 4 लाख कैलेंडर स्प्रेड कैसे वर्क करता। और जो पूछ रहे थे कमेंट सेक्शन में कि गैप अप गैप डाउन कैसे वर्क करते, वो भी मैं इसमें बताऊंगा। जैसे मैंने अभी थोड़े बहुत गैप अप गैप डाउन तो बताए थे जो गैप अप हुए थे, तो और भी जो बड़े होंगे 1% से ज़्यादा वाले गैप अप में, उसमें भी हम इसको बैक टेस्ट करेंगे according to scenario based back testing. So आज की वीडियो थी ये 4 लाख कैलेंडर स्प्रेड पे। कल जो मैंने शेयर करी थी वो 3 लाख कैलेंडर स्प्रेड था, यहाँ पे मैंने 4 लाख का यूज़ किया है एक ही स्ट्राइक प्राइस पे। और जो पूछ रहा था कि कॉल की कॉल ही क्यों यूज़ करना है, कॉल ऐसा कंपलसरी नहीं है, मैं एग्जांपल के लिए कॉल यूज़ कर रहा था, आप चाहें तो पुट भी यूज़ कर सकते हैं, it's not compulsory to take call only. So ये वीडियो थी 4 लाख कैलेंडर स्प्रेड पे। Thank you for watching this video. अगर आप वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं।